SCAM में पकड़ाता है दस साल के सज़ा, दो करोड़ रुपए की जुर्माना एंड ऑल ये सब, तो क्या लगता है कि और भी हार्ड एंड फास्ट रूल बनने चाहिए?
हाँ, अब देखिए ऐसा रूल पास किया है ठीक है, होना तो चाहिए लेकिन असल में हो तब बेहतर है। अगर ये सब रूल पास करने से अगर तब भी ऐसा होता रहे और कोई एक्शन नहीं लेने जाए तो फिर फ़ायदा नहीं है ये सब।
थे कि गवर्नमेंट कॉलेजेस जाएंगे, SCAM का मामला चल रहा था, कोर्ट में केसेस चल रहे थे, रीनीट के बातें चल रही थी, फिर वहीं के वहीं रह गए, फिर गवर्नमेंट कॉलेजेस मोटा मोटी ना के बराबर ही रहा। अभी काउंसलिंग नहीं है, उम्मीद नहीं है। कितना दुख हुआ और क्या बोलेगा इसको लेकर?
दुख तो हुआ है, बोलना क्या है मतलब ये सब तो हमारे हाथ पे है नहीं। अब जो हुआ तो हुआ, इसके लिए कुछ तो हम लोग कुछ कर भी
आप भी इस बार NEET में सक्सेस नहीं रहे तो उठिए, फिर कमर कसिए और उससे भी ज़्यादा ताकत के साथ, उससे भी ज़्यादा मजबूती के साथ मैदान में उतरिए और जस्ट मेहनत का नतीजा निकालिए, अपने माँ बाप को सपने को पूरा करिए, अपने सपने को पूरा करिए और डॉक्टर बनकर समाज में अपना नाम कमाइए। आप हमारे चैनल के माध्यम से बहुत से हम लोगों ने अचीवर साइट के स्टूडेंट्स अलुमनाई से हम लोगों ने बातें करी, अपने चैनल के माध्यम से उसको दिखाएंगे भी। अभी फ़िलहाल हम एक स्टूडेंट के साथ है, लास्ट वीडियो में भी इसको देखा था आप लोगों ने। इस बार इन्होंने NEET का एग्ज़ाम दिया था, अच्छे Marks भी लाए थे और उम्मीद यही कर रहे थे कि इनको अच्छे कॉलेजेस मिलेंगे, किसी गवर्नमेंट कॉलेज में इनका दाखिला होगा। लेकिन जिस तरह से NEET में SCAM हुआ, दुर्नीति हुई और कहीं ना कहीं अच्छे Marks लाने वाले के भी रैंक बहुत कम हुआ, जिसकी वजह से इनका इस बार अच्छे कॉलेज में दाखिला नहीं हो पाया। फिर से इन्होंने NEET की तैयारियां शुरू कर दी है। यही सपना लेकर के आने वाले वक्त में अगले साल फिर से अच्छा NEET का एग्ज़ाम क्रैक करेंगे और किसी अच्छे गवर्नमेंट कॉलेजेस में जाएंगे। तो जिस तरह से NEET में जो SCAM हुआ, कहीं ना कहीं कई हज़ार स्टूडेंट्स का मोराल को डाउन किया है, खासकर इस मामले में जहाँ पे एक जेंटलमैन नोबल प्रोफेशन में लोग आते हैं। तो आइए हम स्टूडेंट से पूछते हैं कि जब ये रिजल्ट अनाउंसमेंट हुआ, एक सपना सजा, SCAM सामने आया और उस सपना फिर से धराशायी हो गया, तो उस वक्त भाई पे क्या बीती? तो कितना Marks आया था जब NEET आप दिए थे? तो
624।
खुशी काफ़ी हुई होगी।
बिल्कुल।
लेकिन जब सपने थे कि गवर्नमेंट कॉलेजेस जाएंगे, SCAM का मामला चल रहा था, कोर्ट में केसेस चल रहे थे, रीनीट के बातें चल रही थी, फिर वहीं के वहीं रह गए, फिर गवर्नमेंट कॉलेजेस मोटा मोटी ना के बराबर ही रहा। अभी काउंसलिंग नहीं है, उम्मीद नहीं है। कितना दुख हुआ और क्या बोलेगा इसको लेकर?
दुख तो हुआ है, बोलना क्या है मतलब ये सब तो हमारे हाथ पे है नहीं। अब जो हुआ तो हुआ, इसके लिए कुछ तो हम लोग कुछ कर भी नहीं सकते। हम लोग जितना कर सकना था किए थे, लेकिन सरकार ने तो फिर मतलब इंडिया ने फिर वापस से बोल दिया कि रीनीट होगा नहीं। तो एक साल फिर ड्रॉप लेने का इरादा किया है, देखा जाए।
क्या लगता है कि एनटीए को एक ठोस कदम उठाने चाहिए? हालांकि इस बार जो नए सिस्टम्स आए हैं कि अगर कोई SCAM में पकड़ाता है दस साल के सज़ा, दो करोड़ रुपए की जुर्माना एंड ऑल ये सब, तो क्या लगता है कि और भी हार्ड एंड फास्ट रूल बनने चाहिए?
हाँ, अब देखिए ऐसा रूल पास किया है ठीक है, होना तो चाहिए, लेकिन असल में हो तब बेहतर है। अगर ये सब रूल पास करने से अगर तब भी ऐसा होता रहे और कोई एक्शन नहीं लेने जाए तो फिर फ़ायदा नहीं है ये सब का।
क्या लगता है कि इस साल जो नीट के स्टूडेंट थे जिन्होंने अच्छे Marksलाए थे उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई?
हाँ, हुई है, बिल्कुल हुई है। तो ज़ाहिर-सी बात है सब पूरे हिंदुस्तान को पता चला, नाइंसाफ़ी तो हुई है। 624 लाने के बाद भी अगर नहीं हुआ तो फिर तो नाइंसाफ़ी वाली बात तो है।
आप स्टूडेंट का दर्द समझ सकते हैं। 720 नंबर के एग्जाम होते हैं और 624 नंबर, 625, 624, 624 नंबर लाने के बाद अगर एक गवर्नमेंट कॉलेज में दाखिला नहीं हो पाता है तो अंदाज़ा लगा लीजिए कि स्टूडेंट्स को कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी।
624।
आप अगर नीट एस्पिरेंट स्टूडेंट हैं, एमबीबीएस करना चाहते हैं तो आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि अगले बार क्या कट ऑफ होने वाला है। तो आपकी तैयारियां उसी लेवल की होनी चाहिए, क्योंकि कंपटीशन का जो लेवल है और बढ़ते जा रहा है। लास्ट ईयर 588 था, इस बार कुछ और कट ऑफ रहा, तो अब और भी टफ होने वाला है। तो अगर आप नीट एस्पिरेंट स्टूडेंट तो आपको और ज़ोरदार मेहनत करनी पड़ेगी ताकि आप अपने सपने को पूरा कर पाएंगे। तो इस बार क्या तैयारियां कर करके आ रहे हैं और अचीवर साइट्स के फैकल्टीज़ को इस मामले में, क्योंकि कहीं ना कहीं मोरल डाउन हुआ होगा, तो अचीवर साइट से कहाँ तक सपोर्ट मिला?
हाँ, सपोर्ट तो बिल्कुल मिला है, सर लोग ने मोटिवेट किया है, फिर से एक बार ट्राई लेने को कहा है। वही।
इस बार क्या टारगेट है?
टारगेट ये है कि इंशाअल्लाह पूरा बेस्ट दूंगा, जितना हो सके उतना दूंगा। और इस बार मतलब इंशाअल्लाह ऐसा कोशिश करूँगा श्योरी होने, अगर नेक्स्ट ईयर ये SCAM फिर से हुआ तो फिर मैं बच जाऊँ, इस तरीक़े से प्रैक्टिस करने की इस साल इरादा कर रखी है।
आप ही के इंस्टीट्यूट का एक लड़का 700 नंबर भी लाया था, 720, तो क्या टारगेट है? उस टारगेट को हिट करके तोड़ने का इरादा रखते हैं?
ये इरादा तो वही कर रखी है, इस साल उसी हिसाब से मेहनत भी करना है।
कितने घंटे मोटा लास्ट ईयर पढ़े थे और इस बार कितना बढ़ाने का?
पढ़ाने का प्लान वही है कि मतलब खाना पीना और सब बाकी जो काम है वो सब काम का अलावा जितना टाइम बचे वो वो टाइम में पढ़ना है।
लास्ट ईयर कितना आवर्स मोटा मोटी पढ़े थे तो कैलकुलेशन में बोला जाए?
नहीं, एक दिन पे वही 8 से 10 बोल सकते हैं, ऐसे 8 से 10 घंटा।
पढ़ते थे, इस बार और बढ़ा देना।
हाँ जी, बढ़ाना तो होगा।
आप देख सकते हैं ये स्टूडेंट लास्ट ईयर NEET का एग्जाम दिया था, इस बार फिर से मेहनत करते हैं। बहुत पुरानी कहावत है, गिरते हैं सवार मैदान जंग में, वो तिफ्ल क्या गिने जो घुटनों के बल चले। तो जो बच्चे एग्जाम देते हैं वही फेल होते हैं, जो मैदान में दौड़ते हैं वही हारते हैं। बच्चे ने एग्जाम दिया था, NEET SCAM हुआ, कहीं ना कहीं उसका इफेक्ट पड़ा और 624 नंबर लाने के बावजूद भी एक गवर्नमेंट कॉलेज में इसका दाखिला नहीं हो पाया। लेकिन इस बार फिर से तैयारियां शुरू की है और ये उम्मीद जता रहा है कि आने वाला वक्त में जो 720 है और इस इंस्टीट्यूट का सबसे जो हाईएस्ट Marks अब तक एक स्टूडेंट लाया 700 नंबर, उसको पार करने की कोशिश करेगा। अचीवर साइड से मैं नूर आलम एक वीडियो दिखाने का मकसद था कि जिस तरह से इस बार NEET का SCAM हुआ था एनटीए का जो मामला था, गवर्नमेंट का जो मामला था, सुप्रीम कोर्ट का जो मामला था, कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स का मोराल को डाउन किया और कई एक स्टूडेंट्स धराशायी हो जाता है। जैसे कि आप लोग अक्सर देखते होंगे, खासकर राजस्थान कोटा से और दीगर इंस्टीट्यूट से टीनेजर जो बच्चे होते हैं, जेई की तैयारियां करने वाले बच्चे होते हैं, नीट की तैयारियां करने वाले बच्चे होते हैं, गलत कदम उठा लेते हैं ज़िंदगी में हारने के बाद। तो हारना नहीं है, क्योंकि हार के बाद ही जीत होती है और वही हारते हैं जो जंग में उतरते हैं, जो मैदान में उतरते हैं, जो लड़ते हैं। तो मैं India Eye News के माध्यम से एक जस्ट एक स्टूडेंट का वीडियो दिखाने की कोशिश कर रहा था कि अगर आप भी इस बार नीट में सक्सेस नहीं रहे तो।